नमस्कार दोस्तों, निफ्टी चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज से पंद्रह दिन पहले मैंने आपको कहा ही था, जब सोलह आठ सौ पचास से, वो भी मैंने पंद्रह दिन पहले बताया था कि सोलह आठ सौ पचास से मार्केट, सोलह आठ सौ पचास तक मार्केट गिरेगी, तब मार्केट सत्रह आठ सौ, सत्रह नौ सौ पे थी और वहाँ से मार्केट गिरी। फिर सोलह आठ सौ पचास पे जैसे ही आई थी उस दिन मैंने कहा था कि जब अब सोलह आठ सौ पचास से उठकर वो सत्रह चार सौ, चार सौ बीस के आसपास जाएगी और bank nifty भी अठतीस छः सौ से चालीस पाँच सौ, चालीस छः सौ तक जाएगी। तो एग्जैक्टली वही हुआ, एग्जैक्टली वही टारगेट हिट हुए। निफ्टी का सत्रह चार सौ, चार सौ बीस कहा था और आज निफ्टी ने सत्रह तीन सौ अस्सी के आसपास लगाया और bank nifty ने एग्जैक्टली उसी लेवल पर अपनी क्लोजिंग दी जो टारगेट हमने दिए थे। तो यही जादू होता है प्राइस एक्शन का। ये कोई आ, वो नहीं है कि हमने कोई भविष्यवाणी की, ये हमने एक टेक्निकली स्टडी की, उस स्टडी का ये फल है कि हमें एग्जैक्ट लेवल मिले और वो स्टडी इतनी कामयाब रही कि मेरे कहने पर जिन्होंने लॉन्ग टर्म में ये ले लिए थे नेक्स्ट मंथ की एक्सपायरी के, जो कईयों ने सत्रह चार सौ की कॉल ले ली थी, कईयों ने चालीस पाँच सौ की कॉल ली थी, उन सब के आज मुझे काफ़ी मैसेज आए। उन्होंने काफ़ी खुशियाँ, खुशी जताई, उन्होंने कहा कि हमें बड़ा भारी भारी भरकम प्रॉफिट हुआ। तो मुझे ये जानकर काफ़ी खुशी हुई कि ये हुआ। पर मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आज मैं टेलीग्राम पर नहीं आ सका, अपनी कमेंट्री नहीं डाली और आज सारा दिन भी मैं किसी और काम में बिजी था और मंडे को भी मैं किसी और काम में बिजी हूँ क्योंकि कोई बहुत इमरजेंसी काम पड़ गया है, तो इसलिए मेरी कमेंट्री नहीं आ पाई टेलीग्राम में और मंडे को भी टेलीग्राम पे कमेंट्री नहीं आएगी। आज भी ये वीडियो भी नहीं आनी थी, पर कई लोगों के मेरे पास मैसेज आए कि नहीं वीडियो तो कम से कम आप डाल ही दो, आप वीडियो डालोगे तो हमें गाइडेंस मिल जाती है, डायरेक्शन मिलती है कि किधर जा रहा है। तो ये मैं वीडियो भी जस्ट एक लैपटॉप पे तैयार कर रहा हूँ, ये मैं अपने ऑफिस से नहीं बना रहा। तो अगर थोड़ी बहुत कोई कमी रह जाए तो उसके लिए माफ़ कर देना। बाकी हो सकता है कुछ लेवल्स में भी रह जाए, क्योंकि मैंने तो यहाँ से ही सारा, मेरा सारा सिस्टम तो वहीं ऑफिस में है, तो बिना किसी सिस्टम से मैंने ये वीडियो तैयार की है और कोशिश की है कि आपको एग्जैक्ट लेवल दे सके। तो इस तरह से निफ्टी ने सत्रह तीन सौ अस्सी टच किया और सत्रह दो सौ पचपन के ऊपर हमने सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड की कॉल ली। ये सुबह सुबह ही दर्शन हो गए थे कि पंद्रह मिनट पहले, पंद्रह मिनट की ये कैंडल क्लोज हो चुकी थी। उसके बाद सत्रह दो सौ पचपन क्लियर था कि अब ऊपर जाएगा और हमें एग्जैक्ट टारगेट भी मिले। उसके बाद bank nifty में ये मैंने कहा ही था कि अगर ट्वेंटी डैमा के ऊपर bank nifty निकलती है तो वो आपने बाय करनी है। तो पहले ही गैप अप ओपनिंग हुई, एक डिप मिला चालीस दो सौ तक, उसको फटाफट बाय किया गया और हमारे जो एग्जैक्ट टारगेट थे चालीस पाँच सौ नब्बे, वही टारगेट हमें एग्जैक्ट मिले भी। चालीस पाँच सौ, चालीस छः सौ, ये मैंने टारगेट दिए हुए थे तो वो एग्जैक्टली वही टारगेट मिले। और फिर निफ्टी में भी 17,970 के ऊपर सत्रह नौ सौ की कॉल बाय करने के लिए कहा था और वहाँ से भी हमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिला और 18,080 तक फिर निफ्टी ने भी हाई लगाया। तो आपका ज़्यादा वक्त ना लेता हुआ, क्योंकि मेरे पास सोर्सेज कम है तो मैं एक लैपटॉप पे बना रहा हूँ, तो सीधा मैं उसी बात पर आता हूँ लेवल्स पर कि अब जो कल मंडे को आपने ट्रेडिंग करनी है, कहाँ से आपने कॉल बाय करनी है, कहाँ से पुट। जहाँ तक डाउ फ्यूचर का सवाल है तो डाउ फ्यूचर को मैं एक बार आपको खोल के बता देता हूँ। डाउ फ्यूचर, अब डाउ फ्यूचर में देखिए, जैसा कि मैंने बताया था कि 32,511 के ऊपर ये 20 एमा के ऊपर जो डाउ उस दिन सस्टेन हुआ है, यही कारण है कि पूरा वर्ल्ड मार्केट उछल पड़ी है। पूरी वर्ल्ड मार्केट में इस बात की खुशी आ गई थी कि 20 एमा के ऊपर डाउ फ्यूचर सस्टेन हो गया। अब उसने और भी कमाल कर दिया, उसने ये तीनों एवरेजेस कौन कौन सी 50 एमा, 100 एमा, 200 एमा, तीनों के ऊपर अपनी अभी तक सस्टेन हो हुआ है। ये ये फ्राइडे की रात को वीडियो बन रही है तो ये अभी तक सस्टेन है, अभी मार्केट क्लोज नहीं हुई डाउ फ्यूचर की, तो इससे क्लियर होता है कि मार्केट अब और भी गैप अप खुलने के चांसेस रहेंगे। तो आइए अब हम आते हैं सबसे पहले F I D I data. अगर हम F I D I data पे आएँ तो एफ आई भी अब पूरी तरह से बुलिश हैं, कैश में भी डी आई तो पहले से ही बुलिश हैं, और इंडेक्स फ्यूचर भी उन्होंने लगभग दो सौ सतासठ करोड़ का बाय किया है और स्टॉक फ्यूचर में भी अच्छी खासी बाइंग की है। मतलब अब एफ आई की तरफ से भी हरी झंडी है मार्केट को पूरी पूरी, डी आई भी पॉजिटिव है, एफ आई भी पॉजिटिव है और इन्वेस्टर्स पहले से ही पॉजिटिव हैं। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं bank nifty पर। उससे पहले हम ऑप्शन चेन देख लेते हैं। तो ऑप्शन चेन में क्लियर दिख रहा है कि 40,500 पर अच्छी खासी पुट राइटिंग है, मतलब 40,500 एक अच्छा बेस बन के उभरेगा मंडे की मंडे वाले दिन मार्केट में, और इस डिप को हमें बाय करना चाहिए। और ऊपर की ओर जो रेजिस्टेंस है वो बिखरा हुआ है, अभी कहीं पर भी रेजिस्टेंस, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस कहीं पर भी नजर नहीं आ रहा है। इसका मतलब कॉल राइटर के अंदर अब इतना कॉन्फिडेंस नहीं है, मार्केट में बुल्स पूरी तरह से हावी हैं और हर डिप को हमें बाय करना चाहिए। अब हमने करना क्या है, देखिए bank nifty के जो ऊपर के लेवल है, जैसे मैं पहले ही पंद्रह पंद्रह दिन पहले ही बता देता हूँ कि ये वाले टारगेट आएंगे, तो क्योंकि मैं बाहर से बना रहा हूँ वीडियो तो वो ऊपर वाले टारगेट मेरी मेरे से अभी स्टडी नहीं हुए, बाकी ये मैं कोशिश करूँगा कि जो हम वेंसडे को वीडियो बनाएंगे तो थर्सडे वाली वीडियो में मैं वो लॉन्ग टर्म के लेवल भी आपको बता दूंगा कि अब bank nifty और निफ्टी के कहाँ तक जाने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है, ताकि आप लॉन्ग टर्म में फिर से पोजीशन ले सकें। अभी फ़िलहाल इंट्राडे के लिए मैं बता देता हूँ आपने करना क्या है। देखिए 40,300 तक के हर डिप को आपको बाय करना चाहिए और ऑप्शन चेन में bank nifty, ये देखिए मैं दोबारा दिखाता हूँ आपको, चालीस पाँच सौ तक अच्छी पुट राइटिंग है। और, और अगर आप देखें चालीस दो सौ और चालीस तीन सौ, चालीस पाँच सौ, और इस टाइम जो bank nifty है वो चालीस छः सौ आठ है। मतलब अगर कोई डिप भी आता है उसको बाय करते रहना चाहिए। जब चालीस पाँच सौ पे पुट राइटिंग काफ़ी अच्छी है तो चालीस तीन सौ एक ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेस रहेगा। क्यों? ये कारण क्या है चालीस तीन सौ? चालीस तीन सौ के कारण के लिए आपको कैंडल देखनी पड़ेगी दस मार्च की, फिर देखिए दो मार्च की, फिर देखिए एक मार्च की, तो आपको ये सारा कारण समझ आ जाएगा कि क्यों मैं कह रहा हूँ कि फोर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड का डिप आपको बाय करना चाहिए। फोर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड तक के हर डिप को बाय कीजिए और नीचे स्टॉप लॉस रखिए फोर्टी थाउजेंड वन सेवेंटी का। ऊपर की ओर हमें जो टारगेट मिलेंगे forty thousand five hundred, forty thousand six hundred, क्योंकि फोर्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पर ही फिफ्टी एम है, तो अगर मार्केट कल फोर्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के नीचे खुलती है तो यहाँ पर एक पुट जरूर ट्राई कीजिए, छोटी सी फोर्टी थाउजेंड वन हंड्रेड की पुट ट्राई करना और स्टॉप लॉस रखना फोर्टी थाउजेंड सिक्स एटी सेवन का, और उसके साथ आपको नीचे टारगेट मिल सकते हैं फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड और फोर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड तक के। याद रखना, जैसे कि मैं हमेशा बताता हूँ, क्योंकि मार्केट का ट्रेंड अप है, हम जहाँ पर पुट लेंगे वहाँ पर सिर्फ ऊपर जो मैं लेवल देता हूँ वही स्टॉप लॉस रखा करो, और नीचे की ओर जहाँ पचास सौ पॉइंट मिले वहाँ से निकल जाया करो, बैठे नहीं रहना पुट में, फटाफट निकल जाना है, या तो प्रॉफिट में निकलना है या फिर लॉस में फटाफट निकल जाना। उसके बाद ऊपर सस्टेन हो, फिर से कॉल बाय करनी है। अब यहाँ पे कॉल कहाँ बाय करनी, कहाँ पे ब्रेकआउट है, देखिए फ्रेश ब्रेकआउट जो आएगा वो आएगा चालीस आठ सौ दस के ऊपर। क्यों? उसके लिए आपको देखनी चाहिए कैंडल दस मार्च की, और फिर देखिए दो मार्च की, और फिर देखिए इकतीस जनवरी की और तीस जनवरी की। इस इन कैंडल्स को देख के एक, एक कंक्लूजन निकल रहा है कि जब जब bank nifty चालीस आठ सौ दस के ऊपर आती है, और वैसे भी चालीस आठ सौ दस पर इस टाइम क्या है, वो है हंड्रेड एम। अगर हंड्रेड एम के ऊपर bank nifty सस्टेन होती है तो आपको फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड की कॉल बाय करनी है, और उसके लिए जो स्टॉप लॉस रखना है वो रखना 40,600, 40,600 के स्टॉप लॉस का। ये क्यों है 600, मतलब 50 एम स्टॉप लॉस रहेगा और 100 एम के ऊपर अगर 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है तो वहाँ पे हमने कॉल बाय करनी है और टारगेट रहेगा 41,000, 41,066 और 41,500 के लेवल आपको मिल सकते हैं। उसमें क्या क्या है, 41,465, 41,587। ये हो सकता है थोड़ा सा मेरे से गलती हो जाए तो ध्यान से एक बार 50 डेमा आप देख लेना, क्योंकि मैं बाहर से बना रहा हूँ, आपको बताया। तो यहाँ पर जो, जो लैपटॉप से मैं जो ले रहा हूँ, यहाँ पर 3 एमा डेमा की ही सब्सक्रिप्शन है, 5 या 6 की नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखना। तो 50 डेमा के ऊपर ही दोबारा बाय करनी है bank nifty. उससे पहले पहले यहाँ पे जैसे ही इकतालीस पाँच सौ, इकतालीस छः सौ आए तो वहाँ पर आपने 41,600 की पुट ले लेनी है और स्टॉप लॉस रखना 41,610 का। ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा 41,610। 41,465, 500 के आसपास 41,600 की पुट ले लेना और नीचे आपको जो टारगेट मिलेंगे वो मिलेंगे 41,000 और 40,800। अगर 41,000 भी मिल जाए ना, फटाफट अपना प्रॉफिट बुक करके निकल जाना, क्योंकि मार्केट का ट्रेंड अप है। उसके बाद ध्यान रखना कि इकतालीस छः सौ, इकतालीस छः सौ पचास के आसपास ना काफ़ी भारी रेजिस्टेंस है। ये देखो इतनी सारी कैंडल्स का आप देख सकते हो कि कैसे जमावड़ा है यहाँ पे रेजिस्टेंस का। तो मेरे हिसाब से मंडे को ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट यहाँ तक ही उछलेगी। अगर इसके ऊपर गई तो मैं फिर कोशिश करूँगा कि टेलीग्राम पे कुछ ना कुछ आपको ज़रूर बता दूँ। जहाँ तक नीचे का सवाल है तो अब पुट तभी लेनी है जब 39,980 मतलब 20 M R, 200 M R, 20 M R, ये सारे एम ए टूट जाएं तभी हम 41,100 की पुट लेंगे। और उसके लिए भी आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा चालीस एक सौ का, forty one, forty thousand one hundred का। और फिर नीचे आपको 200 एम आर और दोबारा 200 एम आर कहाँ है, 39,811 पर, और उसके नीचे क्या मिलेगा 39,650 और 600 तक का डिप क्या है यहाँ पे 50 वैमा। तो इसलिए 50 वैमा तक ही ज़्यादा से ज़्यादा फिर डिप आएगा और 50 वैमा से बार बार मार्केट उठेगी। बाकी अगर इसमें कोई कमी पेशी रह जाए वीडियो में तो बता देना, फिर मैं उसके बारे में और क्लियर कर दूंगा, क्योंकि आपको पता है कि मैं बाहर से बना रहा हूँ वीडियो। तो अब आते हैं हम निफ्टी पे कि निफ्टी में हमने अब क्या करना। देखिए निफ्टी में भी आपको जैसे कि ऑप्शन चेन में आपको एक बार दिखा देता हूँ। निफ्टी में देखिए, निफ्टी में 17,000, 17,100, 300 तक एक अच्छी पुट राइटिंग है, मतलब 17,300 का डिप बाय किया जाएगा।
सत्रह तीन सौ साठ पर क्लोजिंग है तो क्लियर कट है कि सत्रह तीन सौ तक का डिप बाय करना चाहिए। ऊपर जो अगर रेजिस्टेंस है तो वो बिखरा पड़ा है, अभी रेजिस्टेंस तय नहीं हुआ है किसी से भी। सत्रह पाँच सौ, सत्रह सात सौ पर थोड़े बहुत कॉल राइटर नज़र आ रहे हैं। बाकी मंडे को पता चलेगा कि कहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस क्रिएट हो रहा है, तो उस हिसाब से फिर आगे मार्केट चलेगी। तो अभी आपने क्या करना है, सत्रह तीन सौ अट्ठाईस, seventeen thousand three twenty eight, ये क्यों कह रहा हूँ सत्रह तीन सौ अट्ठाईस, ये देखिए, ये देखिए नौ मार्च, नाइन्थ मार्च, तीन मार्च, ये सारे डिप बाय किए गए हैं सत्रह तीन सौ तक के। तो सत्रह तीन सौ, तीन सौ बीस तक का हर डिप आपने बाय करना है और स्टॉप लॉस लगा देना सत्रह तीन सौ, सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के स्टॉप लॉस के साथ आपने सत्रह तीन सौ, तीन सौ तीस का डिप बाय करना है। ऊपर टारगेट seventeen thousand three eighty, three ninety six और फोर ट्वेंटी तक के मिल सकते हैं। अगर थोड़ी सी गैप अप ओपनिंग होती है, मान लो सत्रह तीन सौ छियानवे, तीन चार सौ के ऊपर गैप अप ओपनिंग होती भी है, तो ध्यान रखना कि सत्रह तीन सौ अस्सी चार सौ पर तो आप बाय कर सकते हो कॉल, पर अगर सत्रह चार सौ बीस आ जाए तो वहां पे अपना प्रॉफिट बुक कर लेना। याद रखना कि मैंने सत्रह चार सौ चार सौ बीस क्यों दिया था, फिफ्टी वैमा की वजह से। अब फिफ्टी वैमा है सत्रह चार सौ अट्ठाईस पर, तो मार्केट ज़्यादा से ज़्यादा सत्रह चार सौ बीस चार सौ अट्ठाईस तक यहाँ से जाएगी और सत्रह चार सौ बीस चार सौ अट्ठाईस पर वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। तो यहाँ से आपने सत्रह पाँच सौ की पुट लेनी है सेवनटीन थाउजेंड फोर थर्टी के स्टॉप लॉस के साथ, और नीचे जो पचास सौ पॉइंट अगर बीस तीस पॉइंट भी मिले तो वहाँ से प्रॉफिट बुक कर लेना। उसके बाद अगर दोबारा बाय करना है तो तब बाय करना है जब आपको क्लियर हो जाए कि सत्रह चार सौ तीस को मार्केट क्रॉस कर गई है, पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल फिफ्टी वैमा के ऊपर क्लोजिंग देगी है, तब आपने सत्रह चार सौ की कॉल दोबारा बाय करनी है। नीचे स्टॉप लॉस सत्रह चार सौ बीस का रखना है, फिर आपको मिलेगा नॉन स्टॉप भागेगी मार्केट बड़ी तेज, वो जाएगी सीधा seventeen thousand four seventy seven. वहां पे क्या है टू हंड्रेड डेमा, तो टू हंड्रेड डेमा पर फिर आपने अपना प्रॉफिट बुक कर लेना है और वहां पर वापस सत्रह छः सौ की पुट ले लेना सत्रह पाँच सौ के स्टॉप लॉस के साथ। क्यों? क्योंकि सत्रह पाँच सौ पर ज़बरदस्त कॉल राइटिंग है, तो वहां पर क्योंकि मार्केट अगर सत्रह चार सौ चार सौ तीस पर भी खुलेगी तो सत्रह पाँच सौ पर कॉल राइटर और भी ज़्यादा आ जाएगा, फिर भारी कॉल राइटिंग आ जाएगी। तो उस चीज़ को अजम्पशन करके मैं कह रहा हूँ पहले से ही एडवांस में कि यहाँ पर ज़बरदस्त कॉल राइटिंग होगी सत्रह पाँच सौ मेरे हिसाब से। तो सत्रह पाँच सौ पंद्रह, सत्रह पाँच सौ बीस, क्यों टू हंड्रेड एम है सत्रह पाँच सौ पंद्रह पर, तो उसके स्टॉप लॉस के साथ आपने पुट बाय करनी है और वहां से फिर से बीस तीस पॉइंट नीचे की ओर डिप लगे सत्रह चार सौ तीस तक, तो वो आपने अपना प्रॉफिट बुक कर लेना है। और स्टॉप लॉस पुट का सत्रह पाँच सौ दस, सत्रह पाँच सौ बीस के आसपास रखना है। तो ये था ट्रेड सेटअप, सेटअप निफ्टी का, ऊपर की साइड भी, डाउन साइड जाए तब भी। और अगर मान लो सत्रह तीन सौ का स्टॉप लॉस हिट हो गया और मार्केट नीचे गिर पड़ी, तब आपने क्या करना है, तब आपने करना क्या है, तब आपने सत्रह दो सौ तक के डिप को भी दोबारा बाय करना है। क्यों? क्योंकि सत्रह दो सौ पर पहले से पुट राइटिंग काफ़ी अच्छी है, वहाँ पर ट्वेंटी एमा और ट्वेंटी डेमा भी है, तो वहाँ पर फिर से आपने सत्रह दो सौ की कॉल बाय करनी है और वहाँ पे आपने जो स्टॉप लॉस रखना है वो रखना है सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड का, और ऊपर वापस आपको क्या मिलेगा seventeen thousand two forty seven और seventeen thousand three hundred three twenty eight. तो ये नीचे का भी मैंने बता दिया आपको और ऊपर के भी सारे लेवल बता दिए कि कैसे कैसे आपने ट्रेडिंग को करना है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि लोगों को भी पता चल सके कि मार्केट तो को स्टडी करना कितना आसान है। पंद्रह दिन पहले, बीस दिन पहले ही हम इस चीज़ को एक तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं कि हम मार्केट कहाँ जाएगी, क्या करेगी और कहाँ से मुड़ेगी, कहाँ से छलांग लगाएगी। सब चीज़ें हमें पहले से ही टेक्निकल स्टडी करने से पता चल जाती है। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।